गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम स्पर्श पुस्तक के पद्य भाग से रहीम के दोहे पाठ को पढ़ेंगे। तो आओ, पहले इस पाठ के कवि रहीम जी के विषय में जानकारी प्राप्त करते हैं। रहीम। रहीम का जन्म लाहौर में सन 1956 में हुआ। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खानखाना था। रहीम अरबी, फारसी, संस्कृत और हिंदी के अच्छे जानकार थे। इनकी नीतिपरक उक्तियों पर संस्कृत कवियों की स्पष्ट छाप परिलक्षित होती है। रहीम मध्ययुगीन दरबारी संस्कृति के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। अकबर के दरबार में हिंदी कवियों में इनका महत्वपूर्ण स्थान था। रहीम अकबर के नवरत्नों में से एक थे। रहीम के काव्य का मुख्य विषय श्रृंगार, नीति और भक्ति है। रहीम बहुत लोकप्रिय कवि थे। इनके दोहे सर्वसाधारण को आसानी से याद हो जाते हैं। इनके नीतिपरक दोहे ज़्यादा प्रचलित हैं, जिनमें दैनिक जीवन के दृष्टांत देकर कवि ने उन्हें सहज, सरल और बोधगम्य बना दिया है। बोधगम्य का क्या अर्थ है बच्चे? मतलब जानने योग्य। रहीम को अवधी और ब्रज दोनों भाषा, भाषाओं पर समान अधिकार था। इन्होंने अपने काव्य में प्रभावपूर्ण भाषा का प्रयोग किया है। तो आओ अब हम लोग पहले दोहे को देखें। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना मिले मिले गांठ परी जाए। इसका अर्थ समझते हैं बच्चे, क्या कहना चाह रहे हैं रहीम कवि जी, देखते हैं। तो इन पंक्तियों में कवि रहीम जी प्रेम संबंध के महत्व को दर्शा रहे हैं। कवि कहते हैं प्रेम का संबंध नाजुक धागों के समान होता है।
अतः इस संबंध को कभी भी चटकाकर अर्थात अचानक नहीं तोड़ना चाहिए। मत तोड़ो चटकाए मतलब अचानक से नहीं तोड़ना चाहिए। इस संबंध को हमेशा संभाल कर रखने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि एक बार यह संबंध टूट जाने पर पहले जैसा नहीं जुड़ पाता। यदि प्रयास करने पर भी जुड़ जाए तो संबंधों के बीच खटास पड़ जाती है, उसके बीच गांठ पड़ जाती है बच्चे, अर्थात पहले जैसी आत्मीयता एवं पवित्रता नहीं रह जाती है। टूटे से फिर ना मिले, मिले मतलब अगर मिल भी जाए तो गांठ परी जाए। जिस प्रकार बच्चों धागे के टूट जाने पर उसे जोड़ना मुश्किल हो जाता है, यदि प्रयास करने पर जुड़ भी जाए तो धागे के बीच में गांठ बांधनी ही पड़ती है, जिससे क्या होता है कि वह पहले जैसा मजबूत नहीं रह जाता। दूसरे दोहे को देखते हैं। रहीमन निजमन की बिथा मन ही राखो गोए, सुनी अठिलई हैं लोग सब बांटी न लई हैं कोई। इसका अर्थ समझते हैं। रहीमन निजमन की बिथा, क्या कहना चाह रहे हैं रहीम कवि जी, देखते हैं। इन पंक्तियों में कवि रहीम जी हम मनुष्यों को सीख देते हुए कहते हैं कि व्यक्ति को अपने हृदय के दुखों को अपने मन में ही छिपाकर गुप्त रखना चाहिए, अर्थात अपने दुखों को अपने तक ही सीमित रखना चाहिए तथा उस पीड़ा को दूर करने का समाधान ढूंढना चाहिए। रहीमन निजमन की बिथा मतलब अपने मन की जो पीड़ा है, कष्ट है, मन ही राखो गोय मतलब गुप्त रखना चाहिए, छुपाकर अपने मन में ही रखना चाहिए। सुनी अठिलई है लोग सब बांटी न लई है कोई। क्या हो इसका मतलब? कवि कहते हैं कि अपने मन की वेदना को, पीड़ा को दूसरों के सामने व्यक्त करने से कोई भी अन्य व्यक्ति हमारे कष्टों को हमसे साझा नहीं करता, अर्थात नहीं बांटता। बांटी न लई है कोई। उस वक्त तो हमारी पीड़ा को सुनकर अवश्य सहानुभूति भी जताते हैं, किंतु हमारे पीठ पीछे हमारा मजाक ही बनाते हैं बच्चे। हमारे कष्टों को सुनकर और खुश ही होते हैं, क्योंकि यह संसार अत्यंत ही निर्दयी है। अतः हमें स्वयं ही धैर्य के साथ समस्या का समाधान निकालना चाहिए।
अब तीसरे दोहे को देखते हैं। एक साध है सब सद है, सब साध है सब जाए, रहीमन मूलही सिंचीबो, फूले फले अघाय। आओ इसे समझते हैं। क्या कह रहे हैं रहीम कवि जी? कवि का कहना है कि हमें एक महत्वपूर्ण लक्ष्य का पीछा करना चाहिए। उस लक्ष्य के पूरे होते ही अनुषंगी लक्ष्य, अनुषंगी मतलब उसके पीछे लगे हुए लक्ष्य खुद पूरे हो जाते हैं, क्योंकि सारे लक्ष्य प्राप्त करने के फेर में हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाते। एक साध है सब सद है, मतलब एक ही महत्वपूर्ण लक्ष्य को हमें ध्यान में रखकर उसे प्राप्त करने की कोशिश करना चाहिए। सब साध है सब जाए, जो महत्वपूर्ण लक्ष्य है उसे ही हमें ध्यान करके उसे प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। सब साध है सब जाए मतलब सब लक्ष्य को प्राप्त करने के फेर में हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे, सब जाए। रहीमन मूलही सिंचीबो, मूलही मतलब जड़, मेन, मूल चीज, फूले फले अघा। यहाँ वो उदाहरण देकर समझाए हैं कि जिस प्रकार पेड़ के जड़ों में सिंचाई करने पर कुछ समय बाद भरपूर फल और फूल प्राप्त हो जाते हैं। ऐसा तो नहीं है ना बच्चे कि फल फूल प्राप्त करने के लिए हम पत्ती में सिंचाई करते हैं, उसके टहनी में सिंचाई करते हैं। हम लोग कहाँ सिंचाई करते हैं? उनकी जो मूल लक्ष्य है जड़ पर, अर्थात पेड़ का जड़ महत्वपूर्ण लक्ष्य है। जब उसे पोषण मिलता है तब उसी के जरिए पेड़ के सभी भागों में अपने आप पोषण प्राप्त हो जाता है तथा हम फूल और फल प्राप्त करके तृप्त हो जाते हैं। कवि के अनुसार हमारे जीवन में परमात्मा का ध्यान महत्वपूर्ण लक्ष्य होना चाहिए बच्चे। उस ओर ध्यान लगाने पर हमें ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी तथा ज्ञानोदय होते ही, ज्ञान उदय, ज्ञान का उदय होते ही हम सही मार्ग पर चलते हुए अपने जीवन के सारे लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे। अब चौथे दोहे को देखें। चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश, जा पर विपदा पड़त हैं सो आवत यह देश।
यहाँ इन पंक्तियों में कवि रहीम जी चित्रकूट के मोहक प्राकृतिक सौंदर्य को सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं। कवि कहते हैं कि जब भी किसी पर विपत्ति आई है, तब तब अपने हृदय की शांति के लिए लोग यहाँ आकर अपने मन को शांत वातावरण द्वारा तृप्त किए हैं। जा पर विपदा पड़त है, जिस पर भी विपत्ति पड़ी है, सो आवत या देश, वो यहाँ आए हैं। चित्रकूट अत्यंत ही खूबसूरत और एक धार्मिक प्रदेश है। कवि कहते हैं, अवध के राजा श्री रामचंद्र अपने चौदह वर्षों के वनवास के दौरान अपने मन की शांति के लिए इसी प्रदेश में आकर लंबे समय तक रहकर वक्त व्यतीत किए थे। चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश। अवध नरेश श्री रामचंद्र जी को कहा गया है, वे अवध के राजा थे। अब हम लोग पांचवें दोहे को देखते हैं। दीर्घ दोहा अर्थ के आखर थोरे आही, ज्यों रहीम नट कुंडली सिमटी कूदी चढ़ी जाही। क्या कहते हैं इन पंक्तियों में, ध्यान देना। कवि कहते हैं कि दोहे में अक्षर बहुत कम होते हैं, किंतु दोहे का अर्थ बहुत ही बड़ा अर्थात गहरा होता है। दीर्घ दोहा अर्थ के बहुत ही बड़ा, दीर्घ मीन्स रहस्य, गूढ़ अर्थ, तो बहुत ही बड़ा अर्थ होता है दोहे का, लेकिन आखर थोड़े आही, अक्षर बहुत कम होते हैं। ये जो तुम पढ़ रहे हो ये भी दोहे ही है ना, दो दो लाइन के हैं, अक्षर बहुत कम है, लेकिन इसमें शिक्षा अत्यंत ही महत्वपूर्ण दी गई है। तो वही यहाँ कह रहे हैं कवि कि दोहे में अक्षर बहुत कम होते हैं, किंतु दोहे का अर्थ बहुत बड़ा अर्थात गहरा होता है। यहाँ रहीम जी यह कहना चाह रहे हैं कि दोहे के रचनाकार इतने अनुभवी होते हैं कि वे थोड़े शब्दों में अनेक महत्वपूर्ण बातों की सीख दे देते हैं। ठीक उसी प्रकार एक कलाकार नट, नट नट का अर्थ है कलाकार। ठीक उसी प्रकार एक कलाकार या कुशल नट अपने शरीर को सिमटाकर छोटे मुंह वाली कुंडली के बीच से कुशलतापूर्वक निकलकर अपनी कलाकारी का प्रदर्शन करते हैं। तो बच्चों, यहाँ कवि समझाना चाहते हैं कि कुशल दोहाकार सीमित शब्दों के माध्यम से बहुत ही गहरी एवं अर्थपूर्ण बातें कह देते हैं।
बच्चों, अब अगली कक्षा में हम लोग छठे दोहे से व्याख्या समझेंगे। पीडीएफ फाइल में इसके सारे भावार्थ एवं शब्दार्थ हैं बच्चे, तुम सभी स्पर्श की कॉपी में लिख लेना। Thank you.